आप देख रहे हैं समाचार एजनसी अफिंडिया में साइन न्यूज नमस्कार दोस्तों समाचार एजनसी अफिंडिया की साइन नियूज में लिम्टी की लाल टेन के 186 बे एपिसोड में आपका स्वागत है आज हम जिस बारे में बात कर रहे हैं उसके पहले हम आपको बता दें कि लिंटी की लाल टेन अब हर रात आठ बजे आप देख सकते हैं आज हम बात करते हैं एक ऐसी फिल्म के बारे में जिस फिल्म को लेकर अभी चर्चाओं का बाजार जबर जस तरीके से जरम है इन दिनों अन्पमकेर, मितुन जकरवर्ती, पुनी तिस्तर जैसे मेगा स्टार्स के साथ बनी फिल्म दे कश्मीर फाइल्स की चर्चाएं जम कर चल रही है देश के सिनेमा के इतिहास में पहली फिल्म होगी जिसका प्रमोशन स्टार्स नहीं उसमें काम करने वाले जो कलाकार अदाकार नहीं बलकी जनता खुद करती नजर आ रही है इतिहास के पन्नों में अगर इस तरह की दर्द भरी घटनाएं दम तोड़ चुकी हैं जिन्होंने इंसानियत और समाज दोनों को जम कर शर्मसार किया है यहां शर्मसार कहना के ला परियाप्त नहीं होगा वरन ये कहा जाए कि इस तरह की घटनाओं ने इस तरह के ऐसे जख्म दिये हैं जो उपर से तो भरे नजर आते हैं पर अंदर ही अंदर वे आज भी हरे माने जा सकते हैं देश के अबिन अंग काश्मीर में अलप संख्यक हिंदू पंडितों के पलायन के बारे में यदा कदा आपने सुना पढ़ा जरूर होगा देखा भी होगा किन्तु उनके पलायन के पीछे इस तरह की दुरदशा चिपी हुई है जो अब तक हुकमरान जो भी सतधारी रहे हैं उन्होंने जन्ता के सामने लाने से इसे गुरेज ही किया है दा कश्मीर फाइल सहित कमोबेश हर एक फिल्म में डिस्कलेमर अर्थात इंकार या असीर करन लिखा होता है जिसका आर्थ यह होता है कि ये एक काल्पनिक कथा पर कहानी पर आधारित है और इसका हकीकत से कोई लेना देना नहीं है इसके बाद भी दा कश्मीर फाइल्स को देखने के बाद लोगों की प्रतिक्रियाएं देखने सुनने के बाद आप से हम फैसला कर सकते हैं कि ये कथा काल्पनिक है अत्वा हकीकत ता कश्मीर फाइल्स आपको भावनात्मक रूप से जचकोर भी सकती है जचकोर ती नजर आती है कश्मीर में रहने वाले पंडित इस तरह पंडितों पर हुए आला गर्जे के जुल्म को चल शितर अर्थात सिनेमा में कहीं न कहीं रेखांकित बहतर तरीके से किया गया है 11 मार्च को दे कश्मीर फाइल्स महज 700 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई इस फिल्म के बारे में देश भर के मित्रों रिश्टे नातेदारों से चर्चा के बाद एक बात तो आइने की तरह साफ हो गई हमने काई लोगों से चर्चा करी रोज ही इस बारे में चर्चा हो रही है ये बात बिल्गोल स्पस्ट हो गई कि इस फिल्म को जब कर लोग सराय रहे हैं कुछ मित्रों ने यहां तक भी पताया कि उन्होंने दस से पंदर है बरस हो गए हैं सिनेमा घर में तेटर में जाकर फिल्म नहीं देखी पर इस फिल्म के बारे में जिस तरह की कैमपेनिंग जनता के दौरा खुद ही की जा रही है जनता के दौरा खुद की जाने वाली कैमपेनिंग जो उन्होंने देखा और सुना उसके बाद में अपने आपको रोक नहीं पाए इस फिल्म को देखने से या ये कहा जाए कि इसके बाद फिल्म देखना उनकी मजबूरी बन कर रह गई थी लोगों को कहना यहां तक भी था कि इस फिल्म को देखने के बाद पैसा वसूल हो गया है ये कहा जाए तो अतिशोक्ती नहीं हो गई इसके पहले कश्मीरी पंडितों के पलायन और कमोबेश इसी तरह की तराजदी को लेकर विदू विनूद चौपडा के द्वारा शिकारा नाम की एक फिल्म बनाई गई थी पर उस फिल्म में कश्मीरी पंडितों के साथ हुए अन्याये पर ज्यादा फोकस नहीं होने के कारण उस फिल्म को आलोचना का शिकार भी होना पड़ा था दरसल आपने जिस जगाए जिन लिया है आपका जहां बच्पन बीता है जो गलियां आपके बच्पन से जवानी तक की साक्षी रही हूं उन गलियों को आपको अगर सदा के लिए छोड़ना पड़े तो आप कैसा महसूस करेंगे समझा जा सकता है अगर आपको अपने ही देश में लिफ्यूजी अर्थात शर्णार्थी की तरह जिंदगी बसर करनी पड़े तो इसे आप क्या कहेंगे ये सारी चीजें शब्दों में बया करना बहुत आसान माना जा सकता है पर इस सब को सहन करना कितना कश्टकारी रहा होगा ये बात सूचकर ही आपकी रीड की हड़ी में सेहरन भी पैदा हो सकती है जो कुछ कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ इसे पलायन की संग्या कता ही नहीं दी जा सकती ये तो एक सोची समझी बरबर नरसमहार की संग्या इसे दी जाए पर आशर तो इस बात पर होता है कि सब को इस सारी चीज़ों को उस वक्त के हुकमरानों ने सियासी कारणों के चलते हाशिये में ढखेल कर रख दिया था और पटाच शेप कर दिया गया था ये सारी बातें ना मीडिया में कहीं दिखाएगी ना ही इन सारी बातों को जनता तक पहुशने दिया गया तब संचार प्रांती नहीं थी कश्मीरी पंडितों के मन में आज भी कसक महसूस किये जा सकती वे आज भी सम्मान और पहचान के लिए तीन चार दशकों से रहे हैं असी के दशक पहले कश्मीर और उसके बाद का कश्मीर दोनों में साफ अंतरा आप देख सकते हैं सतर के दशक तक कश्मीर को स्वर्ग कहा जाता था इतना ही नहीं रूपहले परदे अर्थात वालिवन में जो निर्माता निर्देशक होते थे उनकी पहली पसंद क कश्मीर की बादियां हुआ कर için और वे हिरो फिरो ढूराइनस के टांस करवाएं यह दिखाएं गीत वहीं गवाएं पर असी के दशक के बीथते बीथते कश्मीर की वादियों कश्मीर की जो वालियां थी फिल्मों से गायव होने लगी कश्मीर जो पहले समरद हुआ करता था जिसके आचल में एक साथ अनेक संस्कृतियां हिल मिलकर रहा करती थी वो एक विवादत और आतंक गरस्त छेतर के रूप में अपनी पहचान बनाने लगा हमने इसके पहले भी आज भी ये हरे होंगे सुलग रहे होंगे तो किसी वो आश्यर नहीं होना चाहिए किसी भी जख्म से पट्टी हटा देना उसका एलाज नहीं है इस तरह के जख्म का उपचार तभी संबव हो पाएगा जब घाओ के लगने के कारणों को सुईकार किया जाए इस फिल्म में विवेक अगनियोत्री की ने मानवता को इंसानियत को शर्म सार करने वाली घटनाओं को दिखाने में भी संकोच नहीं किया है बरबर घटनाएं उन्होंने बकाइदा दिखाई हैं वे बहुत बदाई के बात है इस पूरे चल्चितर में अनेक पहलियों को भी इस पर्ष कर दिखाने के आरूप या उस दार के मीडिया को आतंक वादियों की रखैल तक कहने की बात हो इसको बहुत साफ को इसके साथ फिल्म में दिखाया गया है ना जाने कितने मुद्धों को एक साथ सूच में परूने का काम विवेक अगनी हुतरी के दौरा किया गया वे बहुत के पात्र है फिल्म के अनेक बार आपको यह लगने लगता है कि फिल्म अपने रस्ते से भटक भी रहे, कई बार आपको लग रहा होगा, पर कहानी जस तरह नहीं होना चाहिए, इस फिल्म की तारीफ, कमवेश, देश का हर नागरिक कर रहा है, जिसने ऐसे देखा वो उसका पूरी तरह से फिल्म से सहमत नजर आ रहा है तारीव कर रहा है इतना ही नहीं देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भी निर्माता निल्देशक अदाकारों की पीठ थप थपाई गई है इस फिल्म का जादू लोगों के सर चाड़कर बोल रहा है इस बास से इंकार नहीं किया जा सकता है या यह कहा जाए तो अतिश युक्ति नहीं होगी कि कश्मीरी पंडितों के साथ जो बरबर सलूक पर बनी यह फिल्म देकश्मीर फाइल्स बिना किसी प्रमोशन के जनता के दोरा दिये गए प्रमोशन के पाद बाक्स आफिस पर दहार रही है अगर यह कहा जाए तो अतिश युक्ति नहीं होगी यह फिल्म बाक्स आफिस पर दहारती नजरा रही है समाचार एजन्सी अफ इंडिया की साइन यूज में लिम्टी की लाल टैन अब आप हर रात आठ बजे देख सकते हैं हर रात आठ बजे लिम्टी की लाल टैन का एक एपिसोड प्राइम टाइम में प्रसारित होगा आप अभी कोरोना काल चल रहा है कोविड अभी गया नहीं इसलिए जो प्रोटोकल्स दे गए हैं उनका आप पालंग करें आप समाचार एजन्सी अफ इं हम बहुत जल्दी हाजर होंगे फिलाल आपसे अजात्त लेना चाहेंगे जए हिन प्रज़न जएटती होगा आपसे आपसे अजर्ड़न वालंग करें बहुत सा Damn www.tham.at-ices.ton